खारक के प्लाहन मंत्री नरेंदर मोधी के अंदर, अगर जड़ासी भी शर्म है तो चुलू गण पानी में नार्त रगर के पूरे देश से माफी मादनी चाहिए संजे सिंग का नाम है चार्षीद में, संजे सिंग का नाम है चार्षीद में कि इडी सब को नोटिस बेशती है मैंने खुद एडी वालों को नोटिस बेगा माना है इस सराब घुटाले में किसी भी प्रकार का कोई साक्षे कोई तथे कोई प्रमाण एडी के पास नहीं है कि इस राजेस जोसी के नाम पर तुमने कहा कि 30 करोड रुपए इसको रिश्वत दी गई और इसमें गोवा के चुनाओं में लगाया कोट में एक साक्ष एक सबूर इडी नहीं प्रस्तु कर पाई सभी पत्रकार बंधूं को नमश्कार छे मई को दिल्ली की अदालत ने जो आदेश पारित किया उस आदेश के आने के बाद पूरी दुनिया के सामने मन गढ़ंत तथा कथित हवा हवाई शराब घोटाले का सच सामने आ गया है और पूरी दुनिया को ये सच्चाई पता चल गई है कि दर असल सराब घोटाले जैसी कोई चीज थी ही नहीं सराब घोटाले के नाम पर भारती जनता पार्टी ने पीमो ने नरेंद्र मोदी जी ने अरविंद केजरिवाल के खिलाफ एक गहरी साजिस रची उनकी छवी को खराब करने की एक गहरी साजिस रची आम आदमी पार्टी की छवी को खराब करने की एक गहरी साजिस रची क्योंकि सराब घोटाला जैसी कोई चीज नहीं हुई एक फिल्म का गाना था बिजली गिराने मैं हूँ आई कहते हैं मुझको हवा हवाई कल से भाजपाईयों से जो भी पूछा जा रहा है भाजपाई कहते हैं मुझको हवा हवाई हवा में एक घोटाले की बात करते थे हवा में एक जाच की बात करते थे ED ने CBI ने जो जाच सुरू की उस जाच में कहा ये तो सो करोण रुपए की रिश्वत ली गई है पहले EDCBI ने माल लिया 70 करोण की कोई जानकारी हमारे पास नहीं 70 करोण का तो कोई सबूत ही नहीं 30 करोण का सबूत है ऐसा एक जूटा प्रचार और जूटी जानकारी उन्होंने अपनी चार सीट में रखी ये कहा कि राजेस जोसी नाम के एक वेंडर को साउत के कुछ लिखकर ब्यापारियों ने 30 करोण की रिश्वत दी वो 30 करोण रूपए राजेस जोसी के माध्यम से गोवा चुनाओं में खर्च किये गए राजेस जोसी के माध्यम से गोवा चुनाओं में 30 करोण रूपए खर्च किये गए पिछले छे महिने से पूरी की पूरी EDCBI पूरा का पूरा विभाग नरंदर मोदी जी ने का जाओ गोवा जाओ गोवा जाच करो जाच करो विचारे EDCBI आले क्या करते हैं दिन रात गोवा में लगे हुए हैं इससे पूछो उससे पूछो इसको पकड़ो उसको जेल में डालो इसको हरकाओ उसको धमकाओ सारी जाच कर ली EDCBI ने सारी जाच कर ली उसके बाद ED वालों ने कहा साहब कुल 19 लाख रुपए कैस में खर्च हुआ है दुनिया की सबसे इमानदार पार्टी है आम आदमी पार्टी जो एक विधान सभा के प्रदेश के चुनाओं में मात्र 19 लाख रुपए कैस में खर्च करती है मैं नहीं ED और CBI कह रही है ED और CBI कह रही है 19 लाख रुपए मात्र खर्च किये गए कोट ने पूछा भाई आप ये 30 करोन का आरोप कैसे लगा रहे है कहते हैं कोई सबूत नहीं कोट ने का कोई सबूत नहीं तो गिरिफ्तार करके क्यों रखा है ये तो आपकी जाची फर्दी है बेबुनियाद है निराधार है इसमें तो कोई तथ्य नहीं कोई प्रमार नहीं और इसके आधार पर राजेस जोसी और गौतम मलहुत्रा को कोट ने जमानत दे दी ये कहते हुए कि सराब घोटाले में किसी भी प्रकार का कोई साक्षे कोई तथ्य कोई प्रमार इडी के पास नहीं है इसके बाद भारती जंता पार्टी के अंदर भारत के प्रहान मंत्री नरेंदर मोधी के अंदर अगर जरासी भी शर्म है तो चुलू भर पानी में नात रगड के पूरे देश से माफी मांगनी चाहिए अर्विंद केद्रिवाल से माफी मांगनी चाहिए आम आदमी पाटी से माफी मांगनी चाहिए और ये हवा हवाई छूटा मन गरंद जो घोटाला खड़ा किया गया इस घोटाले को खड़ा करने वालों के खिलाफ सक्त कारवई होनी चाहिए एक ऐसी जाँ चाप कर रहे हैं जिसका न सिर्ध है न पाउ है पहले दिन से हम लोग कह रहे हैं सराब घोटाला जूट का एक पुलिंदा है बेवनियाद है इसमें कोई घथ नहीं कोई प्रमार नहीं लेकिנ प्रमार जुटाने के लिए दबाव बनाएगया प्स्क्राइद नरेंधर मोड़ी के दवारा भारती पार्टी के द्वारा किया रे केजरिवाल की छवी खराब करो कहीं सभी पकड़ो सबको गिरिफतार करो आमाद्मी पार्टी की छवी खराब करो इनके नेताओं की छवी खराब करो तो क्या क्या किया इसके लिए एक चंदन रेड़ी नाम के विक्ति को पकड़ा उसको मारा प समीर मेंद्रू ने कोट में का साथ हमसे जवरन जबरदस्ती बयान लिया इडी ने अरुन पिल्ले ने कोट में का साथ हमसे गलत जबरदस्ती बयान लिया इतना ही नहीं कितनी जूटी कहानिया और कैसे चीखते थे नाचते थे भाजपाई ऐसे लगता था टीवी फार के बाह स्थी सौदिया ने 14 फोन तोड़ दिया मनिस स्थी सौदिया ने 14 फोन तोड़ दिया हमें तो डल लगता था कि भाजपाई कहीं पगला कि स्क्रीन फार के लग लगब बाहर निकल जाए टीवी से इतना तेज़ चीक ते चिल लाते थै कि मैंने इडी के पास है कि सारे फोन चल रहे हैं। कि ऐसे चीखते थे बाजपाई चिल लाते थे फिर क्या कहा संजेय सिंग का नाम है चार सीथ में बहुदर सबको नोटीस भेजती है मैंने खुद इड़ी वालों को नोटीस भेजा मान हानी का मैंने का बता क्या इसकी सच्छा है तो लिखके उन्होंने गल्ती मानी बोले लिखना था राहुल सिंग लिख दिया लड ह मुदि लिख दिया तो क्या होगा करो इतना जूट वो लोगे तो इस लिए पूरी की पूरी भारती जनता पार्टी को इस देश के लोगों से आम आदमी पार्टी के एक एक करे करता से नाप रगड के माफी माँगनी चाहिए जिन लोगों ने जूटे आरोप लगाए जूटे बयान बाजिया की जूटे तरीके से आम आदमी पार्टी को बदनाम करने क कोसिस की उन सब को माफी मागनी चाहिए और साथ ही साथ देश के प्रधान मंत्री को स्तारजिनिक रूप से सामने आके इस जो साजिस के पीछे इस इस गहरी साजिस के पीछे जो उनका और उनके दफ्तर का हाथ है उनको भी माफी मागनी चाहिए सराब गोटाला सराब गोटाला बिना मतलब कोई सबूत नहीं कोई आधार नहीं अरे जिस राजेस जोसी के नाम पे तुमने कहा कि 30 करों रुपए इसको रिश्वत दी गही और इसने गोवा के चुनाओं में लगाया कोट में एक साक्ष एक सबूत एडी नहीं प्रस्तुत कर पई गोतम मलोतरा के खिलाब जो आरोप लगे एक साक्ष और सबूत प्रस्तुत नहीं कर पई इसका मतलब क्या है किसी को भी चौराहे से पकड़ो चार तमाचे मारो किसी को को तेरी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी हम किसी के कहो तेरे बुदुर्ग माबाप की हम ऐसी तैसी कर देंगे किसी के कहो तेरा हम व्यापार चौपट कर देंगे और उसे कुछ भी बयान लिख वालो कोई सच्चाई नहीं, कोई प्रमार नहीं तो इसलिए भारती जनता पर्टी का ये काला चहरा भारती जन्ता पार्टी की एक गहरी साजिस छे माई को मानी कोट के आदेश के बार पूरे देश के सामने आ गई है और ये सच भी पूरे देश के सामने आ गया है कि अर्विंद केजरिवाल एक कटर इमानदार नेता है आमादनी पार्टी एक कट्टर इमानदार पार्टी है और इसके किसी भी व्यक्ति को बदनाम करने में जूटे आरोप लगाने में चाहे मोदी जी हो चाहे भारती जनता पार्टी हो चाहे पूरी की पूरी इनका तंत्र हो कोई भी सफल नहीं होगा एडी हो सीबी आई हो कोई भी सफल नहीं होगा क्योंकि छूट छूट होता है सच सच होता है जैहिन सत्यमियो जैते और ये सब कुछ इसलिए हुआ कि एक कहावत है हमारे यहां कि सावन के अंधे को सब कुछ हरा हरा नजर आता है सुने होगी एक कहावत आपने तो जिस पार्टी का रास्टी अध्यक्ष रच्छा सौदे में रिश्वत खाते हुए सजा पा चुका हो जो पार्टी शहीदों के ताबूत में घोटाला करती हो जो पार्टी ब्यापं घोटाला करती हो जो पार्टी रेडडी ब्रदर्स और यद्रप्त के जैसे माई्मिंग घोटाले करती हो जो पार्टी अडानी के चरनों में बैठकर लाखो करोने का घोटाला करती हो जिस पार्टी के बारे में करनाटक के गली-गली में महले महले में गाउं गाउं में किसी भी बच्चे से पूछो भारती जनता पार्टी लोग कहते हैं 40% कमीशन वाली पार्टी उनको तो सावन के अंधे को सब कुछ हरा हरा नजर आता है घोटाले बाजों को मन गढ़ंत जूटा एक शराब घोटाले का आरोग केजरी वाल और आमादमी पार्टी को बदनाम करने के लिए लगाना था इसलिए उन्होंने ये पूरी कहानी रची थी लेकिन इसका पूरा सच पूरा साक्ष पूरा प्रमार अब देश के सामने आ गया है और मैं फिर दोरा रहा हूँ कि प्रधानमंतिर नरेंदर मोदी को भारती जंता पार्टी को चुलू भर पानी लेके नाक रगड के पूरे दे जिजों को दोराओंगा तो आपको अच्छा नहीं लगेगा मैं तो कह रहा हूँ कि भाजपाई कल से क्यों गाना गा रहे हैं कि कहते हैं मुझको हवा हवाई जो पूरे के पूरे आरोप पोर्ट में ध्वास्त हो गए एक सबूत एक प्रमार नहीं मिला तो अब मू जिलान के लिए खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे टाइप भाजपा कुछ भी बोलती रहे हैं कि कहा था ना चीख के चोदा फोन तोड़ दिये मनी से सव्भिया ला मैंने सारे साथ च्रक्थे तो भाजपाईयों को माफी नहीं मांगनी चाहिए इसके लिए कहा गोवा के चुनाओ गलती हो गई गलती से नाम लिख दिया तो इसलिए मैं करता हूं गंदी राजनीती करो इतनी घटिया अब दिकत क्या है कि गुजरात में शराब घुटाला होता है उत्तर प्रदेश में शराब घुटाला होता है नकली शराब पी के लोग मर जाते हैं यही सब करते हैं बहुत बदर